Hello and welcome viewers, कैसे हो आप लोग? I hope guys आप सभी इच्छ होंगे So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं FM WhatsApp के Online Toast Setting के बारे में कुछ लोग guys इसे Online Notification के नाम से भी जानते हैं So guys, basically Online Toast वाले फीजर का यूज ये होता है कि आप जब भी अपने WhatsApp को Open करते हो तो आपके WhatsApp में जितने भी Contacts होते हैं उनके Last Seen आपको Side में दिख जाते हैं और साथ ही में guys जो कोई भी Online होता है तो आपको एक Active Green Color का Active Mark दिख जाता है So guys, अगर आपके WhatsApp में Online Toast से Related कोई भी Problem है तो उसका Solution guys आपको इस वाली वीडियो में 110% मिलने वाला है बस guys आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा वीडियो को स्टार्ट करने से पहले guys अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर दो और बेल आइकन को भी All पे सेट कर दो ताकि guys आने वाले वीडियो की नॉटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें So guys basically online toast वाली सेटिंग डिसेवल होने के चार ही रीजन्स हैं जिनके बारे में guys हम डेटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं हो सकता है guys वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए बट जो आपकी problem है उसका solution आपको इस वाली वीडियो में जरूर से मिल जाएगा So guys जो पहला reason है वो है last scene अगर guys आपने अपना last scene hide करके रखा होगा तो आपके phone में ये वाली setting automatically disable हो जाएगी तो यहाँ पर सबसे पहले आपने करना क्या है setting में चले जाना है Setting में जाने के बाद guys यहाँ पर आपने account वाली option पे आ जाना है तो यहाँ पर आपने privacy वाली option पे click करके यहाँ पर अपना last scene चेक कर लेना है यहाँ पर guys आपका last scene nobody पे नहीं होना चाहिए आप my contact या फिर everyone पे रख सकते हो अगर guys आप nobody पे रखोगे तो जो online toast वाली setting होगी वो automatically disable हो जाएगी तो यहाँ पर आपने इन दोनों में से किसी एक को select कर लेना है तो guys जो next reason है online toast वाली setting disable होने का तो guys जब आप अपने whatsapp को open करते हो तो नीचे की और आपको एक floating button दिखता है guys जब आप इस floating action button पे click करते हो तो यहाँ पर आपके सामने 3-4 option आपको देखने कुम लेंगे तो यहाँ पर guys जो आपको second option दिखेगा यहाँ पर आपको एक watch का icon दिखेगा तो guys जब आप इस watch वाले icon पे click करते हो तो आपका whatsapp automatically restart हो जाता है उसके बाद guys जो online toast वाली setting होती है वो disable हो जाती है इस setting को दुबारा से on करने के लिए guys आपको फिर से floating action button पे click करना है अगर आपके whatsapp में भी online toast वाली setting disabled हो गई है तो आप एक बार इस watch वाले icon को चेक कर लें हो सकता है guys आपके whatsapp में भी यह disable हो गया हो guys online toast की setting disabled होने का जो next reason है वो है freezy last scene so guys fm whatsapp में आपको एक और feature मिलता है freezy last scene करके जिसके लिए guys आपको three dot पे click करके fm mode पे click करना होता है और यहाँ पर guys privacy policy पे click करना होता है तो यहाँ पर guys आपको एक setting दिखती है freezy last scene करके so guys इसके नाम से ही पता चल रहा है कि आप जब इस setting को on करोगे तो जो आपका last scene होगा वो एक ही time पे रुख जाएगा जब आपने इसको on क्या होगा so guys जब आप इस setting को on करोगे तो जो आपकी online toast वाली setting होगी वो automatically disable हो जाएगी अगर आप online toast वाली setting का use करना चाते हो तो आपको यह वाली setting off ही रखनी होगी यानि guys आप freezy last scene या फिर online toast वाली setting में से किसी एक ही setting का use कर सकते हो so guys अगर आप online toast वाली setting use करना चाते हो तो आपको यह वाली setting off करनी होगी तो guys यह last reason है online toast वाली setting disable होने का तो guys इसको start करने से पहले मैं आपको बता दूँ आप fm whatsapp का use करते हो इस वाले whatsapp में जितने भी feature है उस पर एक detail video है जिसमें हर एक feature के बारे में काफी detail से बताया गया है guys अगर आपने वो video नहीं देखी है उसका link में आपको video के description में दूँगा या फिर end में उसको मैं tag कर दूँगा तो guys आप उस वाली video को भी जरूर से देखें तो guys जो last reason है जिसके वज़े से online toast वाली setting disable हो सकती है तो guys यहाँ पर आपको three dots दिखते हैं आपको इन three dots पर click करना है click करने के बाद guys FM mode वाले setting को open कर लेना है so guys यहाँ पर एक option है home screen का तो आपने simplys पर click कर दाना है click करने के बाद guys यहाँ पर disable contact online toast वाली setting अगर on होगी तो guys आपका online toast work नहीं करेगा तो यह on होगा तो आपने simplys को off कर लेना है so guys basically यही reason है जिसके वज़े से online toast वाली setting काम नहीं करती है so I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई ये तो वीडियो को like कर दीजिए और channel को अभी तक subscribe नहीं क्या है तो channel को भी आर subscribe कर दो और comment box में बताओ आपको वीडियो कैसी लगी है वीडियो देखने के लिए thank you